दोस्तों, जिस तरह हमने पावर पॉइंट के अंदर ट्रांजिशन इफेक्ट के बारे में बता दिया है, ठीक उसी प्रकार हम यहाँ पर एनिमेशन इफेक्ट के बारे में बताएंगे। दोस्तों, ट्रांजिशन इफेक्ट और एनिमेशन इफेक्ट दोनों अलग-अलग वर्क करते हैं। जैसा कि मैंने आपको रिसेंट पावर पॉइंट वीडियो में बताया कि ट्रांजिशन इफेक्ट केवल आप पेजेस के अंदर कर सकते हैं, थोड़े बहुत इफेक्ट यहाँ पर टेक्स्ट में भी देता है, लेकिन प्रॉपरली ये काम करता है पेजेस पर, है ना। अब आप टेक्स्ट में इफेक्ट देना चाहते हैं तो कैसे देंगे, तो उसके लिए एनिमेशन इफेक्ट का यूज किया जाता है। तो एनिमेशन इफेक्ट कैसे दिया जाता है, कैसे टेक्स्ट में एनिमेशन इफेक्ट डाल सकते हैं, कौन-कौन से इसके अंदर हमें इफेक्ट मिलते हैं, तो एनिमेशन इफेक्ट से रिलेटेड जानकारी के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं basic computer Hindi. दोस्तों, जैसे ही आप मेन्यू बार में जाएंगे एनिमेशन के, तो यहाँ पर ये एनिमेशन इफेक्ट अभी डीएक्टिवेट है क्योंकि आपने कोई पर्टिकुलर टेक्स्ट को सिलेक्ट नहीं किया है, है ना। तो जैसे ही हम सिलेक्ट करेंगे कोई भी टेक्स्ट को पावर पॉइंट पीपीटी के पेज पर, तो ऑटोमेटिकली ये फंक्शन एक्टिवेट हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पर आपको बोल रहा हूँ ये पेज पर काम नहीं करता, ठीक है। तो दोस्तों, यहाँ पर पेज में इफेक्ट डालने के लिए ट्रांजिशन यूज किया जाता है और टेक्स्ट में इफेक्ट डालने के लिए एनिमेशन का यूज किया जाता है, ठीक है। तो जैसे ही आप स्विच पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर और इफेक्ट मिलेंगे, enternace effect and emphasis effect, exit और मोशन पेथ्स, है ना। तो बारी बारी से जानते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप इंटरनेट इफेक्ट देना चाहते हैं तो सिंपल से पहले आपको कंटेंट को सिलेक्ट करना होगा। तो हम स्विच पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर हम फ्लाई एंड इफेक्ट डालते हैं टेक्स्ट के अंदर, सिलेक्ट कर लेना आप टेक्स्ट को, ठीक है। तो ये इफेक्ट डाला है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो इफेक्ट ऑप्शन आ जाएंगे। सिंपल से आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप टेक्स्ट को किस तरह लेके आना है, फ्रॉम बॉटम से लाना है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो बॉटम से आएगा। एंड आप फ्रॉम बॉटम लेफ्ट से लेके आना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस इधर से आएगा, ठीक है। तो टेक्स्ट की डायरेक्शन के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाती है, है ना। आपको यहाँ पर टॉप से लेके आना है तो टॉप पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर टॉप से ये टेक्स्ट रन होकर आ जाएगा। एंड दोस्तों, आप यहाँ पर कुछ और लेंगे तो कुछ और इफेक्ट आएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर कुछ और ले लेता हूँ, जैसे लेता हूँ फैट, फैट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर इस तरह का जो आ रहा था ऑप्शन वो नहीं आया क्योंकि फैट पर अभी अवेलेबल नहीं है उनके ऑप्शन, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो सेकंड में हम जाते हैं तो यहाँ पर इफेक्ट डालते हैं हम, तो यहाँ पर एम्फेसिस में हम यहाँ पर ले लेते हैं ट्रांसफ़र इफेक्ट। देखिए यहाँ पर ट्रांसफ़र इफेक्ट आ गया, है ना। अब यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे, ट्रांसफर इफेक्ट कैसे चाहिए, कितने परसेंट चाहिए, तो यहाँ पर परसेंट आ गया। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों, यहाँ पर ये बता रहा है कि जो भी आप इफेक्ट लेंगे तो उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेंगे। पहले लेफ्ट राइट, यहाँ पर टॉप बॉटम आ रहे थे, अब यहाँ पर ये एनिमेशन इफेक्ट के द्वारा जो फंक्शन थे उससे रिलेटेड फंक्शन आ रहे हैं। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ और कोई और इफेक्ट लेता हूँ, जैसे ये लेता हूँ टीटर, एंड यहाँ पर देखिए इस तरह आ रहा है। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अभी ये एक्टिवेट नहीं है क्योंकि इससे रिलेटेड नहीं है। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, यहाँ पर ग्रो एंड सिंक ले लेता हूँ एंड देखिए ग्रो सिंक में इस तरह आ रहा है, जहाँ पर इफेक्ट कुछ और मिलेंगे, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल। कहने का मतलब ये है आप इफेक्ट डालेंगे, इससे रिलेटेड इससे रिलेटेड और इफेक्ट है वो यहाँ पर आपको मिलते चलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम इसमें एंड यहाँ पर है एग्जिट वाले, तो यहाँ पर हम नेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर हम लेते हैं एग्जिट वाला। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं यहाँ पर फेड, फेड पे क्लिक करते हैं तो इस तरह से आ रहा है ये, है ना। फिर दोस्तों यहाँ पर एक को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर है कस्टम पैथ, यानी कि कर्व के हिसाब से आप एनिमेशन इफेक्ट डाल सकते हो टेक्स्ट में। सिंपल से इस पर क्लिक कर देता हूँ मैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कर्व का एक ऑप्शन आ जाएगा। देखिए ये ड्रैगन है, आपको कहाँ से लेना है, आपको सिंपल डबल क्लिक करना है, है ना। यहाँ से आप इसको ड्रैग डाउन कर सकते हो, जैसा भी है आप कर सकते हो, ठीक है। तो अब देखिए मैंने ये बना दिया है, आप अपने हिसाब से कर सकते हो। और यहाँ पर आपको कर्व के और ऑप्शन मिल जाएंगे इस तरह से, ठीक है। बाहर क्लिक कर देते हैं, देखिए ये आ रहा है। अब इसका प्रीव्यू देखते हैं तो देखिए यहाँ पर कर्व किस तरह से आएगा ये, तो देखिए ये आ रहा है क्योंकि हमने इस तरह से लाइन ड्रॉ करी थी, है ना। तो कर्व भी आप कर सकते हो। दूसरी यहाँ पर मैं एक बात बता दूं आपको, सिंपल सा अगर आपको साउंड भी लगाना है तो वो भी आप लगा सकते हो। तो मैं सिंपल सा सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर कुछ और ऑप्शन मिलेंगे आपको, एनिमेशन पेन, सिंपल सा इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगर आपको ऑल चलाना है तो ऑल चला सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ आपकी जो इफेक्ट हैं वो दिख जाएंगे, क्योंकि तीन में आपने इफेक्ट डाले, एक ग्रुप फाइव का, एक ग्रुप फोर पर फोर नाइन और ग्रुप सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर आप यहाँ पर साउंड भी डालना चाहते हैं। चलिए मैं एक एग्जांपल में ले लेता हूँ ग्रुप फाइव को, ठीक है। इस पर क्लिक करते हैं स्विच पे। स्विच पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर है टाइमिंग, टाइमिंग पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर डिले टाइम आप डाल सकते हो कितना आपको डालना है, ठीक है। तो मैं डालता हूँ ज़ीरो पॉइंट फाइव का और बाकी का डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ एंड इफेक्ट। अब यहाँ पर आप साउंड डालना चाहते हैं तो साउंड का ऑप्शन ये है। चलिए मैं एरो ले लेता हूँ यहाँ पर एंड यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेटिंग कर लेना, मैंने इतना कर लिया है, ओके कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं प्रीव्यू आपको दिखा देता हूँ, तो इस तरह से आएगा, है ना। तो पर्टिकुलर आप टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और वहाँ पर आपको मिलेगा स्विच, स्विच पर क्लिक करेंगे, इफेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर साउंड और टाइमिंग को डिसाइड कर सकते हो टेक्स्ट की। अभी आपको कितना रखना है आप रख दीजिए, ठीक है। अब आपको कितना आपको सेट करना है वो आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिए। दूसरी मैं आपको बता दूं, आप यहाँ से तो कर सकते हो डायरेक्टली, यहाँ से भी आप टाइमिंग और ड्यूरेशन सेट कर सकते हो, ठीक है। दूसरी बात मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको साउंड का ऑप्शन नहीं मिलेगा, आपको साउंड के लिए सिंपल सा आपको यहीं पर जाना होगा, ठीक है। तो हमने इतने इफेक्ट दे दिए, तो कुछ नहीं है, ईजी है, आप दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे आपको ठीक से समझ आ जाएगा। तो आपको कोई पर्टिकुलर एनिमेशन को देखना है तो पर्टिकुलर आप उस पर क्लिक कीजिए, जैसे कि ग्रुप 49 पर मैं क्लिक करता हूँ और मैं प्ले करता हूँ तो 49 वाली यहाँ पर इफेक्ट आएगा, ठीक है, एनिमेशन आएगा, ठीक है दोस्तों। तो आपने इतना समझ लिया। अब लास्ट में एक और एनिमेशन इफेक्ट बताते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऐड एनिमेशन, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर मोर मोशन पेज पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर इस तरह के आपको और इफेक्ट मिल जाएंगे, तो आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिए आपको कैसा रखना है, है ना। ये देखिए, ठीक है, आपको जैसा लगे आप वैसा रख लीजिए। ये देखिए, है ना। तो यहाँ पर मैं इफ़ेक्ट दे देता हूँ, उस बाद ओके कर देता हूँ। इफेक्ट आ चुका है, देखिए ग्रुप वन का, ठीक है। इस पर क्लिक करके अगर आपको साउंड देना है तो आपको इफेक्ट ऑप्शन पर जाना है एंड यहाँ पर टाइमिंग सेट कर लेना है, डिले कितनी देर तक में हो, है ना। तो ड्यूरेशन आप कितने में रखना है वो आप, आप अपने हिसाब से रख लीजिए। एंड यहाँ पर आपको साउंड करना है एंड आपको साउंड देना है, तो साउंड आपको यहाँ से मिल जाएगा, मैं ले लेता हूँ ये, ओके। एंड यहाँ पर रिपीट करना है तो आप यहाँ पर रिपीट कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पर मैं तीन बार ले लेता हूँ, ओके, एंड ओके करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, तो तीन बार रिपीट हुआ, है ना। तो इस तरह से हम पावर पॉइंट पीपीटी के अंदर एनिमेशन इफेक्ट देते हैं। ये टेक्स्ट पे ही काम करता है। हम पेज पे अगर करना है मैं इफेक्ट तो हम ट्रांजिशन इफेक्ट का यूज करते हैं। अब आपको करना क्या है दोस्तों, आपको बारी बारी से ऑप्शन यूज़ करना है और चेक करना है कौन सा इफेक्ट क्या काम कर रहा है। ये आपको प्रैक्टिस करने से ही आएगा, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Okay friend, thanks and bye bye.